हेलो गाइस, हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं करेंट अफेयर्स को। तो टॉपिक पे आते हैं। जैसे कि आप लोग फोटो में देख पा रहे हो कि एक बालिका बनी हुई है और डेट भी लिखी हुई है चौबीस जनवरी, यानी चौबीस जनवरी को हम क्या मनाते हैं, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे, यानी राष्ट्रीय बालिका दिवस। ठीक है, तो इम्पोर्टेंट है क्योंकि आप जानते हैं वर्तमान में बालिकाओं को और महिलाओं के लिए कितनी प्रति जागरूकता दिखाई जा रही है, तो उसी अकॉर्डिंग है ये। राष्ट्रीय बालिका दिवस हम मनाते हैं चौबीस जनवरी को। ठीक है, पच्चीस जनवरी को हमने क्या मनाया था, क्या बनाया था, मताधिकार दिवस बताया था। ठीक है, आगे अब देखिए कहता है राष्ट्रीय बालिका दिवस 2023 में भारत में 24 जनवरी 2023 को मनाया गया। राष्ट्रीय बालिका दिवस 2023 महत्वपूर्ण है क्योंकि ये समाज में बालिकाओं के महत्व के बारे में जागरूकता पैदा करता है। आप देख पा रहे होंगे वर्तमान में जो बालिकाएं हैं, महिलाएं हैं, वो किस किस ऊंचाइयों तक जा रही हैं। विमान चला रही हैं, फाइटर जेट चला रही हैं, है ना, जहाज़ चला रही हैं, पानी वाला जहाज़ चला रही हैं, ट्रेन चला रही हैं, रिक्शा चला रही हैं, यानी छोटे से लेके ऊपर लेवल तक का हर एक काम कर रही हैं। यानी कि पुरुषों में और महिलाओं में कोई भेद नहीं है, जो काम पुरुष कर सकते हैं वही काम महिलाएं भी कर सकते हैं। हालांकि उनको <coughs> उनको अवसर नहीं दिए जाते हैं, लेकिन उनको अवसर दिए जाने चाहिए। अभी हाल ही में एक न्यूज़ बीबीसी ने दिखाई थी, बीबीसी ने दिखाई थी कि समझ लीजिए आज़ादी के बाद, आज़ादी मुकम्मल उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी मिल गई थी, लेकिन आज़ादी के बाद भी कई कई ऐसे गांव हैं जहां पर जहां पर जहां पर मतलब कि आज यानी वर्तमान में इसी साल 2023 में लड़कियां स्कूल जाना प्रारंभ किए हैं। तो ऐसे ऐसे गांव पड़े हुए हैं क्योंकि वहाँ पर इतनी सुविधाएं नहीं हैं, तो ऐसे और समानता अवसर नहीं दिए जाते हैं, लड़के जो हैं छेड़ते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, निकल के आती हैं। इसलिए बालक और बालिकाओं में, महिलाओं और पुरुषों में कोई भेद नहीं करना चाहिए, सभी एक समान है, सभी सभी प्रकार के काम कर सकते हैं। ठीक है, आगे इतिहास में देखते हैं इसके बारे में क्या है। राष्ट्रीय बालिका दिवस का महत्व भारत में बालिकाओं के खिलाफ प्रचलित भेदभाव के बारे में जागरूकता पैदा करना है। प्राचीन काल में बहुत सारी मान्यताएं रही हैं, है ना, कि लड़कियां कुछ कर नहीं सकती हैं, लड़कियां खाना बनाएंगी, शादी करेंगी, बस इतना काम है। तो ये सब प्रथा को समाप्त करते हुए अब हम आप बदल रहे हैं, हमें बदलना होगा, इसलिए हम ये मनाते हैं। आगे देखते हैं, उत्तर प्रदेश डे यानी उत्तर प्रदेश दिवस मनाया गया है 2023 में, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। अगर आप यूपी कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हो तो ये डे इंपॉर्टेंट हो ही जाता है। ठीक है, आगे आते हैं। कहता है उत्तर प्रदेश चौहत्तरवां स्थापना दिवस मना रहा है और कब मनाया गया, चौबीस जनवरी 2023 को यूपी दिवस यानी उत्तर प्रदेश दिवस मनाया गया। और कौन सा मनाया गया ये भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप यूपी कोई भी एग्जाम दे रहे हो तो ये डेट इंपॉर्टेंट हो जाती है। डेट और कौन सा दिवस, कौन सा स्थापना दिवस था, तो चौहत्तरवां था और चौबीस जनवरी को मनाया गया। अधिकारियों ने इक्कीस जनवरी को कहा कि उत्तर प्रदेश दिवस के तीन दिवसीय समारोह में इस बार निवेश और रोजगार पर ध्यान देने के साथ जनभागीदारी शामिल होगी। जनभागीदारी शामिल तो होती ही है हर जगह, बस रोजगार जो है ये आड़ा लगा देता है। सब कोई प्रयोग तो सब कर रहा है लेकिन कोई भी इसका यूज़ नहीं कर रहा है। कहीं पर गवर्नमेंट रोजगार दिए ही नहीं पा रही है। ठीक है, जो लड़के हैं या लड़कियाँ हैं जो बीएड बीटीसी सब कुछ किए हुए बैठे हुए हैं, उनके लिए कोई भी रोजगार के एक भी अवसर नहीं है। बताइए वो लोग कहाँ करें, है ना। तो ये चीज़ गलत है, जो चीज़ बोलते हैं लोग करते नहीं हैं। आगे बातें हैं। तो थीम क्या रहा है, उत्तर प्रदेश दिवस 2023 की थीम रही है निवेश और रोजगार। ठीक है, अगर इस पर काम करें तो बहुत अच्छी बात है। तो थीम इसकी इंपॉर्टेंट है, निवेश और रोजगार। इतिहास में आते हैं इसके। 24 जनवरी 1950 को Bharat governor general United Province, पहले यूपी का नाम यूनाइटेड प्रोविंस था, आदेश 1950 के नाम परिवर्तन किया गया था। इसके अनुसार यूनाइटेड प्रोविंस का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश रख दिया गया था। ठीक है, 1950 के पहले यूपी का क्या नाम था, यूनाइटेड प्रोविंस, इसके बाद उत्तर प्रदेश रख दिया गया क्योंकि ये भारत के उत्तर में पड़ता है, है ना। इंडिया का मैप आप देखेंगे तो भारत के उत्तर में पड़ता है, इसलिए इसका नाम कर दिया गया उत्तर प्रदेश। मध्य प्रदेश पड़ता है बीच में, इसका नाम कर दिया गया मध्य प्रदेश। ठीक है, इसके बाद 9 नवंबर दो हज़ार दो हज़ार को पर्वतीय क्षेत्र वाला उत्तराखंड जो था यूपी से अलग हो गया और नया राज्य बन गया। ठीक है, तो उत्तराखंड यूपी से ही अलग हुआ है। आगे आते हैं, आगे ये तस्वीर आप देखकर पहचान ही गए होंगे कौन है ये, है ना, बिल्कुल सिंपल है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस हैं। तो इनकी जयंती पर आते हैं, इनकी जयंती मनाई गई हाल ही में। पराक्रम दिवस 2023, इनकी जयंती पर नाम दिया गया है पराक्रम दिवस। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती दो हज़ार तेईस जनवरी को थी और इन्हीं के नाम पर यानी इन्हीं के जन्म दिवस के अवसर पर पराक्रम दिवस मनाए जाने की घोषणा कर दी थी। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती या नेताजी जयंती भारत में एक राष्ट्रीय कार्यक्रम है जिसे तेईस जनवरी को मनाया जाता है। इसी के उपलक्ष्य में पराक्रम दिवस भी मनाया जाता है। इसके बाद आपको ये पता होना चाहिए जो नेताजी थे वो कहाँ के थे। सुभाष चंद्र बोस जो थे ये इनका जन्म तेईस जनवरी उन्नीस सौ अठारह सौ सत्तानवे को कटक उड़ीसा में हुआ था। कटक में एक मंदिर फेमस है जिसे हम ब्लैक पैगोडा कहते हैं, उड़ीसा में ही पड़ता है, है ना। तो वो याद रखिए आप कि ब्लैक पैगोडा कहाँ पर है, तो उड़ीसा में पड़ता है। सुभाष चंद्र बोस भारत के स्वतंत्रता संग्राम के अग्रणी और सबसे बड़े नेता भी थे। द्वितीय विश्व युद्ध दौरान अंग्रेजों से काफ़ी लड़ाई की इन्होंने, जापान की मदद से इन्होंने अंग्रेजों को काफ़ी बार हराया और उन्होंने आज़ाद हिंद फौज की कमांड को संभाला था। आज़ाद हिंद जो फौज थी उन्नीस सौ तैंतालीस में इसका गठन किया गया था, ठीक, और ये सिंगापुर में गठित की गई थी। इनका प्रमुख नारा बहुत इंपॉर्टेंट है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। ये कई बार एग्जामों में पूछा जा चुका है। और अगर उपनाम की बात करें तो नेताजी है, तो नेताजी उपनाम है इनका, सुभाष चंद्र बोस का उपनाम है ये। और ये उपनाम जो था ये गांधी जी ने दिया था इनको, ठीक है, गांधी जी ने इनको दिया था।
यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि एन डी आर एफ लिखा हुआ है, एन डी आर एफ, है ना। ये आपने कई बार नाम सुना होगा, जब किसी प्रदेशों में बाढ़ आती है तो ये नाम चर्चा में आता है, है ना। N D R F, national disaster response force. इसका गठन 2006 में हुआ था और इसका काम ये होता है कि जहाँ पर आ, किसी भी, तो इसकी स्थापना पता 2006 में हुई थी। और पता एन डी आर एफ जो है ये विश्व में कहीं नहीं है, सिर्फ भारत देश में ही एन डी आर एफ टीम है। यही विदेशों में भी काम करने चली जाती है कभी कभी। जैसे भारत ने भी तुर्की में भूकंप आया था तो तुर्की में एन डी आर एफ की टीम ही गई थी। एन डी आर एफ टीम सिर्फ समझ लीजिए भारत में ऐसी संस्था कहीं विश्व में बनी ही नहीं है जो कि आपदा के लिए बनी है, ठीक है। अब इसके बारे में चर्चा करते हैं। राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल यानी एन डी आर एफ दिवस उन्नीस जनवरी को मनाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें जो लोग होते हैं बहुत मेहनती होते हैं, बहुत काम करना होता है, उनको बहुत ट्रेनिंग दी जाती है। तो एन डी आर एफ इंपॉर्टेंट है आपका कि किस लिए, किसके लिए काम करती है, क्या काम करती है। राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल उन्नीस जनवरी दो हज़ार तेईस को अठारहवां राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल दिवस मनाया जा रहा है, ठीक है। आधिकारिक तौर पर यह बचाव दल का गठन किया गया था। विशिष्ट बहुकुशल बचाव बल, सुरक्षा बल यानी बी एस एफ, केंद्रीय रिजर्व बल सी आर पी एफ, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सी I S F और भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस I T P B, सशस्त्र सीमा बल और असम राइफल्स की बटालियन से बना हुआ है। यानी इन सबको मिलाकर क्या बनाया गया है, एन डी आर एफ बनाया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट टीम है ये, ठीक है। इसका फुल फॉर्म जरूर याद रखिएगा और कब स्थापना हुई ये याद रखिएगा। इसके इतिहास के बारे में आते हैं कि उसका गठन किया गया। भारत में उन्नीस सौ नब्बे के दशक के अंत में, जब उन्नीस सौ नब्बे दशक चल रहा था, तो 2000 से लेकर 2004 तक आपदा ही आपदा देखी गई, है ना। 2004 के दशक में, 2004 में हिंद महासागर में सुनामी आई थी और ये सुनामी पता इतनी तेज आई थी कि पूरा अंडमान निकोबार समझ लीजिए डूब गया था। इंदिरा पॉइंट जो है अंडमान निकोबार में वो डूब गया था। इसके बाद 2001 में 2001 में गुजरात में भूकंप आया, ठीक है। 2005 में फिर मुंबई में बाढ़ आई। तो ऐसे ही <laughs> लगातार साल बाय साल बहुत सारी बाढ़, भूकंप, ये सब चीज़ें देखने को मिलती रहीं। तो तो विचार आया कि एक एन डी आर एफ यानी एक आपदा सुरक्षा बल का गठन किया जाए। तो तो तब 2005 में अधिनियम आया था कि आपदा प्रबंधन अधिनियम के तहत भारत में एन डी आर एफ, भारत में एन डी आर एफ की स्थापना की गई। तो 2006 में 2006 में एन डी आर एफ की स्थापना कर दी गई थी, ठीक है। ये इतना आपको पता होना चाहिए और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये आपका 2000 में के दशक में आपदाएं श्रृंखलाएं देखी गई। 2004 में भारत में सुनामी आई थी। 2004 की सुनामी भारत में बहुत बड़ी थी, बताया आपको कि इंदिरा पॉइंट डूब गया था। 2004 2001 में भूकंप आया था गुजरात में और 2005 में मुंबई में बाढ़ आई थी। तीनों बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। आगे आते हैं, आगे आते हैं, आप पहचान गए होंगे कि नेशनल यूथ डे यानी स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस पर हम मनाते हैं नेशनल यूथ डे यानी राष्ट्रीय युवा दिवस। तो 12 जनवरी को हमने मनाया था राष्ट्रीय युवा दिवस। स्वामी विवेकानंद के जयंती के उपलक्ष्य में हर साल 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। हर साल इस अवसर पर सरकार 12 जनवरी से 16 जनवरी तक मेजबानी करने के इच्छुक एक राज्य में सहयोग से राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन करती है। ठीक है, इसके बाद इतिहास के बारे में, इतिहास देखते हैं इसका। अब देखिए यहाँ पर हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि स्वामी विवेकानंद के बारे में हम पूरा पढ़ लें, है ना। तो यहाँ से इनके बारे में बहुत सारे क्वेश्चन उठते हैं। उन्नीस सौ पचासी में सरकार ने स्वामी विवेकानंद की जयंती 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस घोषित किया था। इन्होंने रामकृष्ण मठ की स्थापना की थी। अठारह सौ अठारह सौ संतानवे में उन्होंने रामकृष्ण मठ की स्थापना की थी। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। रामकृष्ण मठ जो है ये मानव सेवा के लिए है। स्वामी विवेकानंद के बारे में जानते हैं। इनका जन्म जो हुआ था बारह जन बारह जनवरी अठारह सौ तिरसठ को हुआ था। और इनका छोटे का नाम क्या है? नरेंद्र नाथ, नरेंद्र नाम था, नरेंद्र नाथ दत्ता इनका नाम था। और इनके जो गुरु थे रामकृष्ण परमहंस इनके गुरु थे। इन्होंने ही स्वामी विवेकानंद को ज्ञान दिया और बताया कि मनुष्य की सेवा ही सबसे महत्वपूर्ण है। विवेकानंद को भारत में समकालीन हिंदू सुधार आंदोलन में एक प्रमुख शक्ति के रूप में माना जाता है। इन्होंने हिंदू को सुधार करने के लिए बहुत सारे काम किए। इन्हीं का आपने सुना होगा कि अठारह सौ तिरानवे में ये न्यूयॉर्क गए थे, वहाँ पर भाषण दिया था, तो जहाँ पर ये तूफानी हिंदू के नाम से इनको दर्जा भी दिया गया था। ठीक है, यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में, शिकागो में गए थे, सॉरी न्यूयॉर्क नहीं, शिकागो गए थे। शिकागो में विश्व धर्म सम्मेलन, धर्म संसद में अपने प्रसिद्ध भाषण के लिए प्रसिद्ध उन्होंने युवाओं को ऊर्जा की दिशा देने का ध्यान दिया था। अब देखिए शिकागो जो है, शिकागो पर यूएसए का शहर है, ठीक है, और अठारह सौ तिरानवे में गए थे। डायरेक्ट क्वेश्चन ये भी पूछता है। इसके बाद शिकागो जो है ये मांस के लिए प्रसिद्ध है, मांस उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है शिकागो। ठीक, इतना इंपॉर्टेंट है आपका। अब यहाँ पर देखिए एक चित्र बना हुआ है, आपको कुछ ऐसा लग रहा होगा जैसे कोई मतलब सता रहा है, तो हाँ ये कुछ उसी प्रकार का है। तो कहता है ह्यूमन ट्रैफिकिंग अवेयरनेस डे, यानी कि मान राष्ट्रीय मानव तस्करी दिवस। तस्करी मतलब जो होता है, जैसे आपने सुना होगा कि लोग पहले के लोग इंसानों को खरीदते बेचते थे, तो उसी प्रकार से अब भी होता है, लोग किडनी के लिए या कुछ चीज़ अंगों के लिए लोगों को तस्करी कर देते हैं। तो इसीलिए बनाया गया है राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस, यानी मानव की तस्करी नहीं की जाए इसके प्रति जागरूकता के लिए बनाया गया है। ऐसे दिवस बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ग्यारह जनवरी को मनाया गया ये हाल ही में।
कहता संयुक्त राज्य अमेरिका में हर साल 11 जनवरी को राष्ट्रीय मानव तस्कर तस्करी जागरूकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट है ये, इसका सिर्फ डेट इंपॉर्टेंट है, बाकी इसके बारे में कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी आपको ये पता होना चाहिए कि तस्करी होती क्या है, कैसे की जाती है, भारत में कौन से अनुच्छेद में लगाम लगाई गई है, मानव के दुर्व्यापार पर प्रतिबंध लगाया गया है अनुच्छेद तेईस चौबीस में, है ना, ये आपको पता होना चाहिए। तो अब इसी से क्वेश्चन भारत से संविधान से पूछ सकता है, है ना, तो ये चीज़ें आपको रिलेट करनी होती हैं। तो अनुच्छेद तेईस चौबीस है यहाँ पर, यहाँ आपका आपका होमवर्क हो जाता है कि अनुच्छेद तेईस चौबीस में क्या दिया गया है, तो वो आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। मानव के दुर्व्यापार और बालाश्रम से प्रतिषेध बताया गया है दोनों में, लेकिन इसको और अच्छे से पढ़ लीजिएगा। आगे आते हैं, यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको हिंदी के अक्षर लिखे हुए हैं, इसका मतलब हिंदी संबंध कुछ है, है ना। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं विश्व हिंदी दिवस की। विश्व हिंदी दिवस जो है दस जनवरी को प्रतिवर्ष मनाया जाता है, ठीक है। तो आगे कहता है विश्व हिंदी दिवस दस जनवरी, विश्व हिंदी दिवस दस जनवरी को मनाया गया। दुनिया भर में भाषा के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देने के लिए हर साल दस जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। यह वह दिन भी है जब संयुक्त राष्ट्र महासभा में पहली बार भारत की राष्ट्रभाषा हिंदी बोली गई थी। और 1975 में इसी दिन नागपुर में प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन भी किया गया था। तो ये पूछता है प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया था, तो 1975 में किया गया था। कहाँ पर? नागपुर में। नागपुर कहाँ पड़ता है? महाराष्ट्र में पड़ता है। और नागपुर में एक प्रमुख एजेंसी है, उसका नाम है नीरी, ठीक है, N double E R I, national environment engineering research institute. ये भी इंपॉर्टेंट है कि इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो नागपुर के, नागपुर में है, ठीक है। तो तभी से 1975 से ही इस तरह के सम्मेलन हर साल दुनिया के विभिन्न हिस्सों में आयोजित किए जाते हैं। बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, आपको बहुत सारी चीज़ें नई मिल रही होंगी, उम्मीद करते हैं, ठीक है। थीम क्या रखी गई है 2023 में हिंदी दिवस की थीम है हिंदी को जनमत की भाषा बनाना। जनमत का मतलब होता है अधिकतर लोगों की भाषा बनाना, हिंदी को जनमत की भाषा बनाना बगैर उसकी मातृभाषा की महत्ता को भूले, यानी हम किसी की मातृभाषा को भुलाएं भी नहीं और हिंदी को महत्व उसका समझाएं, ठीक है। ये इसकी थीम है। थीम काफ़ी बड़ी रखी गई इस बार, लेकिन इंपॉर्टेंट है। अगर हिंदी दिवस से क्वेश्चन आता है तो ये थीम इसकी इंपॉर्टेंट हो जाती है कि हिंदी को जनमत की भाषा बनाना और बगैर उसकी मातृभाषा को महत्ता को भूले, ठीक है। इतिहास आपको हमने बता ही दिया है क्या इसका इतिहास था, क्यों मनाया गया, ठीक है। हर साल दस जनवरी को पूरे विश्व में विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। पहली बार उन्नीस सौ पचहत्तर को नागपुर में विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन किया गया था। इसमें तीस देशों के 122 प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। उसके बाद भारत के बाहर Mauritius, U U UK, Trinidad Tobago, America आदि देशों में विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन करता रहता है। ठीक है, आगे आते हैं। यहाँ पर हम देख पा रहे होंगे प्रवासी भारतीय दिवस के बारे में बताया गया है। जो भारत से प्रवास कर जाते हैं फिर वो आते हैं तो प्रवासी भारतीय कहलाते हैं। आगे देखते हैं, प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाता है? 9 जनवरी को मनाया जाता है। ठीक है, क्या हुआ था कि इस दिन प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि 9 जनवरी को गांधी जी, 9 जनवरी 1915 को गांधी जी अफ्रीका से लौट के आए थे, तो उन्हीं की याद में हम प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं। कहते हैं प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को उस दिन को मनाने के लिए मनाया जाता है जब महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से मुंबई लौटे थे। ठीक है, वही दिन है ये। और प्रवासी भारतीय दिवस जो 2023 का है, इसका आयोजन 8 से 10 जनवरी 2023 को इंदौर में किया गया। इंपॉर्टेंट है, कहाँ पर किया गया? तो इंदौर एमपी में पड़ता है, यहाँ पर किया गया था। और ये सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस है। ये जो फैक्ट है ये इंपॉर्टेंट होते हैं। आगे थीम क्या रखी गई है? थीम जो है रखी गई है प्रवासी अमृत काल में भारत के प्रगति के लिए विश्वसनीय भागीदारी। ये थीम इंपॉर्टेंट हो जाती है। ठीक है, क्योंकि प्रवासी भारतीय क्या होते हैं, आप विदेश से आते हैं और फिर भारत में इन्वेस्ट भी करते हैं। इतिहास आपको बता ही दिया है, बार बार रिपीट करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं अगला टॉपिक की, the world Braille day. Braille आपने सुना ही होगा कि ब्रेल जो लिपि होती है वो एक प्रकार लिपि है और ये जो असक्षम होते हैं पढ़ने में, जिनकी आंखें कमज़ोर होती हैं या नहीं दिखाई देता है उनको, उनके लिए ये लिपि बनाई जाती है। आपने ट्रेनों में, बसों में, है ना, बड़े बड़े संस्थाओं में ये लिपि देखी होगी। तो आगे कहता है विश्व ब्रेल लिपि यानी विश्व ब्रेल दिवस 4 जनवरी को ये दिवस मनाया जाता है। 4 जनवरी को मनाया जाने वाला विश्व ब्रेल दिवस आंशिक रूप से या दृष्टिहीन और नेत्रहीनों के लिए संचार के रूप में ब्रेल के महत्व पर जोर देता है। संयुक्त राष्ट्र 2019 से इस दिवस को मना रहा है। विश्व ब्रेल दिवस लुइस ब्रेल, लुइस ब्रेल ने इस लिपि की खोज की थी। इन्हीं की जयंती के रूप में मनाया जाता है, जिनका जन्म 4 जनवरी 1809 को हुआ था। जो ब्रेल लिपि होती है इसमें आपने देखा होगा, इसमें चित्र में देखिए, ये कुछ उखड़े हुए अक्षर होते हैं, उभरे हुए अक्षर होते हैं, पन्नों में होते हैं, इनके पन्ने भी अलग होते हैं, है ना। तो इनको पढ़ पढ़ के हाथों में सेंस करके फिर हम इस लिपि को पढ़ते हैं। ठीक है, हाँ, ब्रेल के बारे में जानते हैं, ब्रेल क्या है। ब्रेल प्रत्येक अक्षर और संख्या और यहाँ तक कि संगीतमय, गणितीय और वैज्ञानिक प्रतीकों का प्रतिनिधित्व करने के लिए छः बिंदुओं का, ये इंपॉर्टेंट है कि ब्रेल लिपि में कितने बिंदु होते हैं, छः होते हैं और छः कुछ इस प्रकार के रखे होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, इस प्रकार रखे होते हैं। ठीक है, छः बिंदुओं का उपयोग करके वर्णानुक्रमिक और संख्यात्मक प्रतीकों का एक स्पर्शी स्पर्शी इनको स्पर्श करके लोग फिर पढ़ते हैं। स्पर्शनीय प्रतिनिधित्व है। ब्रेल का उपयोग अंधे और आंशिक रूप से दृष्टिहीन लोगों द्वारा उन्हीं किताबों और पत्रिकाओं को पढ़ने के लिए किया जाता है जो दृश्य फॉन्ट में छपी होती हैं। जो इसी फॉन्ट में छपी होती हैं वो वही लोग किताब पढ़ सकते हैं। ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट है। आगे आते हैं, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे 2023 इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पूछा जा, जा चुका है अभी भी हाल ही में कि 2023 को किस वर्ष का घोषित किया गया है, तो ईयर ऑफ मिलेट्स घोषित किया गया है, यानी बाजरा वर्ष घोषित किया गया है। 2023 को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा घोषित किया गया है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। एक जनवरी को प्रधानमंत्री के नेतृत्व में भारत सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष 2023 के प्रस्ताव को प्रस्तुत किया था। ठीक है, जिसे यू एन जी ए ने भी स्वीकार किया है, तो यू यू एन ए द्वारा घोषित किया गया है ये। ठीक है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। भारत को बाजरा के लिए वैश्विक केंद्र के रूप में स्थापित करने के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष 2023 को जन आंदोलन बनाने के लिए अपनी सोच को भी साझा किया था। देखो क्या था, जब मोदी यूएनओ गए थे तो वहाँ पर बाजरा के बारे में उन्होंने भाषण दिया था कि जहाँ की मिट्टी बहुत उपजाऊ नहीं है या जहाँ पर सिंचाई की मात्रा कम हो पाती है तो वहाँ पर बाजरा का उत्पादन किया जाना चाहिए। अगर बाजरा का उत्पादन होगा तो ये भी गेहूँ है और बाजरे से बहुत सारे अन्य प्रकार के भोजन बनते हैं जिनका हम उपयोग कर सकते हैं, जिससे हमारा उत्पादन बढ़ेगा। क्यों क्या होता है कि वर्तमान में अगर आप देखो तो खाने की जो सिर्फ फसलें हैं वो गेहूँ हैं या चावल। विश्व के हर जगह पर गेहूँ या चावल का अधिक उपयोग किया जा रहा है। अगर मान लीजिए किसी कारणवश ये दोनों फसलें ना हों या ना उग पाई या कुछ प्रॉब्लम्स आ गई, कोई बीमारी फैल गई है ना, ये फसलें नहीं हो पाई, तो फिर हम लोग क्या खाएंगे। इसलिए ये एक वैकल्पिक के रूप में पहले भारत में बाजरा है, जुंडी है, ये सब उत्पादन किया जाता था, लेकिन धीरे धीरे कम हो गया। तो इसको फिर से बढ़ावा देने के लिए, क्योंकि बाजरा की जो फसल होती है इसको सिंचाई की कम आवश्यकता होती है, मोटा भी पेड़ होता है ये, इसमें बहुत सारे फूल भी लगते हैं, यानी बहुत सारे दाने बनते हैं इसमें, इसलिए ये इम्पोर्टेंट है। ये वाला जो वर्ष है 2023, इसलिए इसको विश्व बाजरा वर्ष घोषित किया गया है। ठीक है, आगे आते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान बाजरे की खपत से लेकर कई साक्ष्य मिले, यानी सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान भी बाजरे की खपत होती थी। और कहाँ पर? राजस्थान। राजस्थान में बाजरे का उत्पादन अधिक होता है, इसलिए वहाँ पर इसकी खपत की जाती थी। तो राजस्थान में जितने भी सिंधु घाटी के स्थल मिले हैं वहाँ पर बाजरे के साक्ष्य मिले हुए हैं। ठीक है, वर्तमान में 130 से अधिक देशों में बाजरे का उत्पादन किया जाता है, लेकिन लेकिन आपने सुना होगा निर्यात बहुत कम होता है, क्योंकि इतना उत्पादन कर ही नहीं पाते कि निर्यात निर्यात किया जाए। ठीक है, अफ्रीका में 50 करोड़ से अधिक, एशिया और अफ्रीका में 50 करोड़ से अधिक लोगों के लिए पारंपरिक भोजन माना जाता है। बाजरे की और जुंडी की रोटी बहुत अच्छी होती है और ये गैस में नहीं बनती है, ये चूल्हे में बन पाती है, है ना। अब अगर पतली बनाएंगे तो गैस में बन भी जाती है, लेकिन खाने में अच्छी लगती है। ठीक, तो इससे क्या होगा कि किसान की जीविका भी बढ़ेगी, किसान का उत्पादन भी बढ़ेगा। तो बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं जब हम किसी एक फसल पर जोर करते हैं तो बहुत सारे इफेक्ट देखने को मिलते हैं, इसलिए इतना इंपॉर्टेंट है जितना आपको बताया। आगे आते हैं, ये तस्वीर आप देख पा रहे होंगे, ये पुणे की तस्वीर है और पूरा ग्रीन ग्रीन बना हुआ है। ये मेट्रो का सीन है आपका। भारत का सबसे गहरा metro station Pune civil court में बनाया जाएगा, ये इंपॉर्टेंट है। कहता है अगर क्वेश्चन पूछ ले आपसे कि भारत में सबसे गहरा मेट्रो रेलवे कहाँ निर्माण हो रहा है, तो पुणे शहर में हो रहा है। ठीक है, पुणे शहर में भूमिगत मेट्रो स्टेशन का निर्माण हो रहा है। और पुणे का सिविल कोर्ट इंटरचेंज स्टेशन पंचानवे फीट की छत से 108 फीट गहरा तक होगा। तो ये आपको इतना पता होना चाहिए कहाँ निर्माण हो रहा है, तो पुणे में हो रहा है। और पुणे कहाँ का शहर है? महाराष्ट्र का शहर है। ठीक है, आगे देखते हैं कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है। हाँ, यहाँ आते हैं। यहाँ आप देख पा रहे होंगे ये जो पेड़ है और उसके बारे बगल में कुछ फ़ोटो बनी हुई है, तो क्या संबंध है इन दोनों का, इसके बारे में देखते हैं। ये ताड़ के पौधे हैं, बता दें आपको जानकारी के लिए। कहता ताड़ के पत्तों की पांडुलिपियों का दुनिया का पहला संग्रहालय तिरुवनंतपुरम केरल में स्थापित किया गया। जो पांडुलिपि आप देख पा रहे होंगे ये ताड़ के पत्तों से बनाई गई है। ठीक है, अब देखिए केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम में हाल ही में ताड़ के पत्तों की पांडुलिपियों का दुनिया का पहला संग्रहालय खोला गया है, जिसके राज्य को संस्कृति और शैक्षिक रूप से समृद्ध किया गया है। अब देखिए ताड़ के पत्तों में पांडुलिपियां लिखी गई हैं, इसका मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ताड़ के जो पत्ते होते हैं काफ़ी मजबूत होते हैं, बहुत दिनों तक ख़राब नहीं होते हैं, इसलिए प्राथमिक स्रोत से आधार पर संग्रहालय एक सौ सत्तासी पांडुलिपियां यहाँ पर मौजूद हैं। ये दस्तावेज ताड़ के साफ और स्पष्ट पत्तों पर लिखे गए हैं, जो रिकॉर्ड कक्षों में सुसज्जित हैं। वहाँ पर संग्रहालय में त्रवणकोर की लोकप्रिय कहानियों का संग्रह है, जो भारत की धरती पर यूरोपीय शक्तियों को हराने वाला एशिया का पहला साम्राज्य है। मतलब बहुत सारी प्राचीन कहानियों के बारे में उल्लेख है, अंग्रेजों से संबंधित है, राजाओं से संबंधित है, है ना। तो बहुत सारी चीज़ों को इसमें सम्मिलित किया गया है। तो इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं और कुछ आपको जो हमने टॉपिक दिए थे, आपको निर्वाचन आयोग दिया था, है ना, तो निर्वाचन आयोग से कुछ पांच क्वेश्चन पूछते हैं, उनके आंसर आप दीजिएगा। जो निर्वाचन आयोग है वर्तमान में उसमें कुल कितने सदस्य हैं, पहला क्वेश्चन, सॉरी आंसर ही बता दिया, तीन है, चलिए कोई बात नहीं। अगला क्वेश्चन, जो निर्वाचन आयोग है, निर्वाचन आयोग ने ईवीएम, आपने सुना होगा ईवीएम में, ईवीएम में वोट डाले जाते हैं, ईवीएम से वोट डाले जाते हैं, ठीक है। ईवीएम का फुल फॉर्म क्या है, इसके बाद ईवीएम का सबसे पहले प्रयोग किस राज्य में किया गया, किस राज्य में किया गया, ठीक है। निर्वाचन आयोग जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त होता है उसकी, उसका जो कार्यकाल होता है कितने वर्ष का होता है। इसके बाद वर्तमान में मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है, ठीक है, चार क्वेश्चन हो गए। इसके बाद अगला क्वेश्चन, आ, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची दूसरी चोटी कौन सी है, ये आपको बताना है। ये पांच क्वेश्चन है, पांचों क्वेश्चन के आंसर दीजिएगा तो देखेंगे कौन बिल्कुल सही सही देता है, फिर बताते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, tata, bye bye.